Hello everyone, applied mechanics में ये जो यूनिट Friction की चल रही थी उसके कुछ पार्ट्स हमने कवर किए थे। पिछले वीडियो में हमने एक 173 शायद MCQ बेस लगा लिए हैं, ठीक है। और इसमें हम 174 से स्टार्ट करते हैं। फटाफट टाइम को बचाते हुए जल्दी जल्दी इन क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं 174, ठीक है। 5 किलोग्राम द्रव्यमान का पिंड 30 अंश क्षैतिज पर सक्रिय बाहरी बल के कारण चिकने क्षैतिज धरातल पर 2 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की नियत दर पर त्वरण करता है, तो बल का परिमाण कितना होता है या कितना होगा। A body of mass 5 kg accelerates at a constant rate of 2 meter per second square on a smooth horizontal surface due to an external force acting at 30 degree with horizontal. The magnitude of the force is. तो हमें फोर्स का मैग्नीट्यूड पूछा है कि फोर्स का मैग्नीट्यूड कितना होगा, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, हम्म, हम्म, तो यहाँ देखिए चार ऑप्शन दे रखे हैं, सोल्यूशन देखें आप, ठीक है। सोल्यूशन में क्या दिया हुआ है यहाँ पर, ये आपका सोल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो फोर्स है वो 30 एंगल पे लगा हुआ है, जैसा क्वेश्चन में दे रखा है एफ, आप देखें डायग्राम में, ठीक है। यहाँ पर जो डायग्राम बना हुआ है, फोर्स ये हॉरिजॉन्टल से 30 एंगल पर, ठीक है, किसी बॉडी पर जो अप्लाई फोर्स किया गया है वो हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल से यानी क्षैतिज से 30 अंश के कोण पर। तो यहाँ जो फोर्स एफ है उसके कंपोनेंट्स हम ब्रेक कर लेंगे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आपका हो जाएगा एफ कॉस 30 और वर्टिकल कंपोनेंट एफ साइन 30, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ए बराबर दे रखा है 2 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर और द्रव्यमान दिया हुआ है 5 किलोग्राम। पिंड को क्षैतिज दिशा में खींचने वाला बल, ठीक है, तो क्षैतिज दिशा में खींचने वाला बल हमारे पास ये हो जाएगा, ठीक है, एफ कॉस 30। और Friction फोर्स जो है जस्ट इसके अपोजिट लगेगा हमसे, लेकिन पूछा क्या है, खींचने वाला फोर्स पूछा है, तो बस केवल जस्ट हमको कंपोनेंट निकालना है, एफ कॉस 30 अंश का मान निकालना है। एफ कॉस 30 के लिए हम लगा देंगे एम ए, ठीक है, एफ कॉस 30 बराबर एम ए, ठीक। तो यहाँ पर एफ कॉस 30 इक्वल टू एम जो हमारे पास है, ठीक है, वो दिया हुआ है 5 और ए क्या है, त्वरण 2 दे रखा है, तो हमारे पास कितना हो जाएगा 10, और एफ बराबर क्या हो जाएगा 10 अपॉन कॉस 30। तो कॉस 30 ये आपका ऑप्शन नंबर बी ठीक हो जाएगा, <coughs> ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट है। कुछ नहीं है, खास क्वेश्चन नहीं है, सिंपल है।
क्वेश्चन नंबर 175 की बात करते हैं। इसमें है घर्षण का गुणांक निर्भर करता है, the coefficient of friction depends on किस किस पर, संपर्क के क्षेत्रफल पर यानी एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक है, शेप ऑफ सरफेस यानी पृष्ठ के आकार पर, सी ऑप्शन में दे रखा है नेचर ऑफ सरफेस पृष्ठ की प्रकृति पर, डी स्ट्रेंथ ऑफ सरफेसेस यानी पृष्ठ की सामर्थ्य पर। ऑप्शन सी ठीक है, पृष्ठ की प्रकृति पर, <clears throat> यानी जो सरफेस हमारा है उसका नेचर क्या है, ठीक है, एरिया पर डिपेंड नहीं करता कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, उसके नेचर पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर देख लीजिए आप क्या है, घर्षण गुणांक, ठीक है, घर्षण गुणांक चरम घर्षण बल तथा अभिलंब प्रतिक्रिया का अनुपात होता है, यानी म्यू बराबर एफ अपॉन आर, ठीक। तो यहाँ पर ये एक क्या है, एक कांस्टेंट राशि होती है जो निम्न बातों पर निर्भर करती है। कौन सी, घर्षण गुणांक उन पदार्थों पर निर्भर होता है जिनसे पिंड बने होते हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट है पृष्ठ की प्रकृति पर भी घर्षण गुणांक निर्भर करता है, यानी प्रकृति उसका नेचर क्या है, ठीक है, मटेरियल एंड नेचर। थर्ड है गति की अवस्था में म्यू घर्षण गुणांक का मान विराम अवस्था की तुलना में कम होता है। हम्म, तो तीनों पॉइंट याद रखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। The angle of inclination of the plane at which the body begins to move down the plane is called, यानी समतल का वह आनन, वह अवनमन कोण जिस पर पिंड समतल पर नीचे की ओर गति करना आरंभ कर देता है कहलाता है। यानी कौन सा कोण वो होता है, कोण को सिर्फ पूछा है तो आपको ये पहले भी बता चुके हैं, यानी एंगल ऑफ रिपोज, ठीक है। एंगल ऑफ रिपोज एक ऐसा कोण होता है जिस पर जो पिंड है वो गति करना स्टार्ट कर देता है। तो ठीक है, विराम कोण के बारे में पढ़ते हैं। समतल का वह अवनमन कोण जिस पर पिंड समतल पर नीचे की ओर गति आरंभ कर देता है विराम कोण कहलाता है, एंगल ऑफ रिपोज, इसे थीटा से डिनोट करते हैं। तो यहाँ पर <coughs> घर्षण कोण के बारे में क्या कहा गया है, जो कोण अभिलंब प्रतिक्रिया तथा परिणामी प्रतिक्रिया के बीच बनता है घर्षण कोण कहलाता है, ठीक है, आपको पता है टेन लैम्डा बराबर म्यू, इसका बी ऑप्शन ठीक था। 177 क्वेश्चन, इसको देखते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है, देखिए a spring scale reads 20 newton as it pulls a 5 kg mass across a table.
What is the magnitude of the force extracted by the mass on the spring scale. एक स्प्रिंग स्केल मेज पर रखे पाँच किलोग्राम के द्रव्यमान को खींचने पर बीस न्यूटन की रीडिंग दर्शाता है। द्रव्यमान द्वारा स्प्रिंग स्केल पर लगने वाला बल कितना होगा? तो स्केल पर लगने वाला बल को पूछा है, तो यहाँ चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो यहाँ पर देखिए द्रव्यमान जो है, द्रव्यमान है ना, इसका सी ऑप्शन ठीक है, सी ट्वेंटी न्यूटन। द्रव्यमान द्वारा स्प्रिंग स्केल पर लगने वाला बल एफ बराबर ट्वेंटी न्यूटन है ना, ट्वेंटी ही हो जाएगा। जितना द्रव्यमान जो आपका रीडिंग दर्शाता है उतना ही उसका द्रव्यमान हो जाएगा। हाँ, तो इसको आप देखेंगे, सी ऑप्शन ठीक है। वन सेवेंटी एट को देखते हैं। वन सेवेंटी एट क्वेश्चन में कहा गया है when a rod is banked at a curve, ठीक है, banked at a curve the angle of banking is determined the relation, यानी जब एक सड़क एक वक्र पर, ठीक है, बैंक्ड है तो बैंकिंग के कोण किसके संबंध में निर्धारण किया जाता है। तो ये फिजिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है और यहाँ पर फ्रिक्शन का भी यूज किया है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए ठीक है, ठीक है, tan theta equal to B square upon R G. इसका सोल्यूशन आप पढ़ लें, ठीक है, ये सोल्यूशन पढ़ लें, आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, ठीक है, फिजिक्स में ये पढ़ा होगा फ्रिक्शन वाला चैप्टर, वहाँ इसका डेरिवेशन दिया हुआ है, ठीक। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, वन सेवेंटी नाइन, ठीक है। देखिए, it is easier to roll a heavy cylinder over a surface because, एक भारी सिलेंडर किसी सतह पर रोल करने के लिए आसान होता है क्योंकि, क्वेश्चन जो विकल्प हैं उनको देखते हैं। विकल्प ए जो दे रखा है, शुद्ध गतिकीय घर्षण रोलिंग घर्षण से कम होता है। विकल्प बी दे रखा है, रोलिंग घर्षण शुद्ध गतिकीय घर्षण से बहुत कम होता है। सी, स्थैतिक घर्षण का अनुपस्थित यानी एब्सेंस ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है, अनुपस्थित दे रखा है यानी स्थैतिक घर्षण की अनुपस्थिति है, सी ऑप्शन में ये लिखा हुआ है। डी में लिखा है शुद्ध गति घर्षण की अनुपस्थिति यानी एब्सेंस ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन, ठीक है। तो क्वेश्चन जो आपका विकल्प बी जो है, बी ठीक है, एक भारी सिलेंडर किसी सतह पर रोल करने के लिए आसान होता है क्योंकि, यानी सिलेंडर को हम अगर खींचें तो वो काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन रोलिंग करना आसान होता है। क्यों होता है? क्योंकि rolling friction is much less than kinetic friction, ये मेन कारण है इसका। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका वो ठीक है।
तो कुछ नहीं है इसमें, सोल्यूशन अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं अपनी नॉलेज के लिए। देखिए, एक भारी सिलेंडर किसी सतह पर रोल करने के लिए आसान होता है क्योंकि रोलिंग रोलिंग घर्षण शुद्ध गतिकीय घर्षण से बहुत कम होता है। ठीक है, रोलिंग फ्रैक्शन के बारे में क्या कहा गया, जब कोई पिंड किसी सतह पर लुढ़न या रोलिंग यानी लुढ़कना, ठीक है, लुढ़कने को बोलते हैं रोलिंग करता है तो संबंधित घर्षण को रोलिंग घर्षण कहते हैं। स्लाइडिंग फ्रैक्शन भी होता है, सार्फी घर्षण, तो उसे क्या कहते हैं, जब कोई पिंड किसी सतह पर फिसलता है सो संबंधित तो संबंधित घर्षण को सार्फी घर्षण कहते हैं। <coughs> ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी जो है ठीक था। और अगला देखते हैं 180। ठीक है, what is the maximum frictional force which comes into play when a body just begins to slide over the surface of the other body is known as. ठीक है, हिंदी में इसको पढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है, अधिकतम उत्पन्न घर्षण बल क्या होता है जब कोई पिंड दूसरे पिंड की सतह पर फिसलने को तैयार होता है। तो भाई देखिए क्या अधिकतम उत्पन्न घर्षण के लिए बात की है, इसका ऑप्शन नंबर सी ठीक है। ठीक है, लिमिटिंग फ्रिक्शन, पहला दे रखा क्या है स्टैटिक फ्रिक्शन, दूसरा डायनेमिक फ्रिक्शन, तीसरा लिमिटिंग फ्रिक्शन, चौथा कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। तो इसका राइट आंसर क्या है सी, यानी लिमिटिंग फ्रिक्शन। मैक्सिमम फ्रिक्शन यानी चरम घर्षण इसको बोलते हैं भाई। ठीक है, सीमांत घर्षण ये है, इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं डिटेल। वह अधिकतम घर्षण, ठीक है, वह क्या है, वह अधिकतम घर्षण बल सीमांत घर्षण बल होता है जो कोई पिंड दूसरे पिंड की सतह पर फिसलने के लिए तैयार हो जाता है। जब पिंड स्थिर अवस्था में हो तब उस पर स्थैतिक घर्षण बल कार्य करता है तथा जब पिंड गतिमान हो तब उस पर गतिकीय घर्षण बल कार्य करता है और जब पिंड गति आरंभ करने ही वाला हो तब उस समय अधिकतम घर्षण बल को चरम घर्षण या सीमांत घर्षण कहते हैं। ठीक है, जस्ट पिंड इम्पेंडिंग मोशन में होता है, जस्ट गति करने ही वाला होता है, उस समय जो बल की मैक्सिमम वैल्यू होती है उसको हम लिमिटिंग फ्रैक्शन कहते हैं। तो यही पूछा है अधिकतम उत्पन्न घर्षण बल क्या होता है जब कोई पिंड दूसरे पिंड की सतह पर फिसलने को तैयार होता है, तो उस समय जो फ्रैक्शन मैक्सिमम होता है उसको चरम घर्षण बोलते हैं, इंग्लिश में लिमिटिंग फ्रैक्शन बोलते हैं। ठीक है भाई, तो यहाँ पर हम काफ़ी क्वेश्चन कवर किए हैं। अगला को देखते हैं question, what is the friction expend experienced by a body when it rest known as, यानी विराम की अवस्था में किसी पिंड पर लगा हुआ घर्षण क्या कहलाता है। <coughs> ठीक है, तो इसका ऑप्शन ए ठीक है। ऑप्शन देखिए चार दे रखे हैं, स्थैतिक घर्षण, गतिक घर्षण, सीमांत घर्षण और घर्षण गुणांक, तो जब पिंड क्या है विरामावस्था में होता है तो उस समय पर उस पर क्या लगता है, स्टैटिक Friction. इसका ऑप्शन ए ठीक है, ठीक है, यानी विरामावस्था में किसी पिंड पर लगा हुआ घर्षण स्थिर घर्षण कहलाता है। डायनेमिक Friction के बारे में क्या कहा गया है, ठीक है, गति की अवस्था में किसी पिंड पर लगा हुआ घर्षण गतिकीय घर्षण कहलाता है, यानी डायनेमिक Friction कहलाता है। सीमांत घर्षण है, लिमिटिंग Friction क्या है, जब पिंड गति आरंभ करने ही वाला हो उस समय अधिकतम घर्षण बल को चरम घर्षण या सीमांत घर्षण बल कहते हैं। घर्षण गुणांक के बारे में आप सब लोग को पता है, म्यू बराबर एफ अपॉन आर होता है, म्यू बराबर एफ अपॉन आर, यानी सीमांत घर्षण एफ, सीमांत घर्षण नहीं सीमांत बल होगा एफ, ये सही नहीं दे रखा है, ठीक है, आप सिर्फ याद रखें कोएफिशिएंट ये वाला, ठीक है, म्यू बराबर एफ अपॉन आर, घर्षण गुणांक ये हमारे पास होता है, है ना। तो देखिए क्वेश्चन अगले बढ़ते हैं, ठीक है, एट्टी टू, एट्टी टू में क्या कहा गया है, एक तेरह मीटर लंबी सीढ़ी सीधी समतल लंबवत दीवार के साथ खड़ी है जिसका निचला सिरा दीवार से पाँच मीटर दूर है। सीढ़ी और जमीन के बीच घर्षण गुणांक क्या होगा यदि ये साम्यावस्था में है। तो ठीक है भाई, ये लैडर Friction का क्वेश्चन है और एक मैंने क्वेश्चन और लैडर Friction का कराया था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दूसरा ये लैडर Friction का है, मैं आज ही एक वीडियो अपलोड किया हूँ कॉन्सेप्ट ऑफ लैडर Friction, ठीक है। वीडियो का टाइटल क्या है, कॉन्सेप्ट ऑफ लैडर Friction, तो उसको आप देखेंगे तो वहाँ आपको ये क्लियर हो जाएगा। तो ये डायग्राम में आपको यहाँ पर बना के दिखाया गया कि कोई एक लैडर है, ठीक है, तेरह मीटर है, यहाँ पर जो लैडर है ये दिखाई गई है, ये सीढ़ी तेरह मीटर है, और ये अगर यूनिफॉर्मली हम एज्यूम करते हैं तो इसके मिड पॉइंट पर टोटल इसका वेट डब्लू लगेगा। हम मान लेते हैं कि लैडर का जो वेट है वो कितना है, डब्लू है। अब यहाँ पर क्या है, ये जो है एक कोई दीवार है और ये हमारे पास फर्श है, ठीक है। तो दीवार के इस वाले एंड से, है ना, इस वाले एंड से और जो ये यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर क्या लगाया हुआ है, एक जो लैडर है उसका एक सिरा ए पॉइंट पर है और उसका दूसरा सिरा बी पॉइंट पर है, ठीक है। दूसरे यहाँ पर दिए हुए हैं और जो दीवार है उसकी ऊंचाई बारह मीटर दे रखी है और एक पॉइंट और दिया हुआ है यहाँ पर। अच्छा, बारह मीटर ये नहीं दिए है तो हम निकाल लेंगे, हम्म, निकाला है, ठीक है। देखिए पाँच मीटर आपकी नीचे वाली दे रखी है और तेरह मीटर ये है, ठीक है, ए बी बराबर तेरह मीटर और ये जो जो है ये ये फाइव मीटर है, है ना। तो पैथागोरस प्रमेय से तेरह का स्क्वायर अगर हम करें तो तेरह तेरह एक सौ उनहत्तर होते हैं, माइनस पचम पच्चीस, है ना। तो हम इसको बड़े आसानी से निकाल सकते हैं, वन फोर्टी फोर का वर्गमूल लेंगे तो ये बारह आ जाएगी, ठीक है। ये हमने निकाल लिया, ट्वेल्व आ गई हमारे पास ये, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि ये जो टोटल फाइव है, ठीक है, ये हमारे पास फाइव है, यहाँ से यहाँ तक कितनी हो जाएगी, टू पॉइंट फाइव इधर और टू पॉइंट फाइव इधर। ये हमने इसलिए एज्यूम निकाला क्योंकि ये डब्लू है ना, ये ये इसके मिड पॉइंट पे लग रहा है, तो इसलिए हमने इसको आधा आधा इसको कर दिया। हम्म, अब यहाँ पर देखिए हमने म्यू वन और म्यू टू, ये जो प्रतिक्रियाएँ होंगी वो कहाँ कहाँ होंगी, एक आर वन लगेगी इधर, इसको मैंने कह दिया आर वन, ये लगेगी are to. क्यों लगेगी तो मैं बताया कॉन्सेप्ट इसका देखें, ठीक है। और जो फ्रिक्शन फोर्स है इस पर ऊपर की ओर लगेगा और इस साइड पर इस पॉइंट पर इधर लगेगा फ्रिक्शन फोर्स, ठीक है। अगर ये फ्रिक्शन फोर्स आपको अगर पता लग गया तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। फ्रिक्शन फोर्स की डायरेक्शन पता लग गया, क्यों क्यों लगेगा ये देखिए, ठीक है। अगर ये जो सीढ़ी है उसका ए सिरा अगर फिसलेगा तो वो इस साइड फिसलेगा, ठीक है। अगर सीढ़ी फिसलेगी तो इस साइड फिसलेगी, तो फिसलने की टेंडेंसी ये है तो फ्रिक्शन फोर्स इधर लगेगा। ऐसी अगर मैं बात करूं यहाँ पर, ये जो <coughs> बी सिरे पर सीढ़ी है उसका वो नीचे की ओर फिसल फिसलेगी, अगर गिरेगी तो नीचे आएगा ये सिरा, तो फ्रिक्शन फोर्स की डायरेक्शन फिसलने की डायरेक्शन के जस्ट अपोजिट होगी, ठीक है। तो अपोजिट डायरेक्शन में इसलिए म्यू टू are to ये फ्रिक्शन फोर्स लगाया एफ टू, ठीक है। और यहाँ mu mu one R one कह सकते हैं जो कि इस साइड में लगा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर म्यू टू बराबर जीरो है, क्यों है, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया है कि दीवार और सीढ़ी के बीच, है ना, जो फ्रिक्शन फोर्स है वो क्या है, जीरो है, है ना। और फर्श और दीवार सीढ़ी के बीच फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू है तो वो हम मान लेंगे दी हुई है, जो भी है दिया हुआ क्वेश्चन में तो ठीक है, नहीं दिया है तो निकलवा निक, पूछा गया है, पूछा है ज़मीन और, ठीक है, सीढ़ी और ज़मीन के बीच फ्रिक्शन फोर्स ही पूछा है और कुछ नहीं, ठीक है। यहाँ पर हम म्यू टू are to बराबर जीरो हो जाएगा और सिग्मा बी बराबर जीरो से अगर देखें तो आर वन बराबर डब्लू हो जाएगा। यहाँ देखिए आर वन ऊपर की ओर सिर्फ एक रिएक्शन काम कर रही है आर वन, और नीचे की ओर डब्लू, तो ये हो गया। सिग्मा एच बराबर जीरो से अगर बात करें तो हॉरिजॉन्टल फोर्स हमारे पास कितने लग रहा है, म्यू आर वन बराबर म्यू म्यू आर वन बराबर हमारे पास are to हो जाएगा। Mu R one, mu R one एक ये लग रहा है, ठीक है, ए पॉइंट पर लेफ्ट हैंड साइड की ओर, और are to जो लग रहा है वो देखिए ऊपर, देखिए एक फोर्स इधर लग रही है are to और इधर लग रहा है ये, है ना, ये आपस में बराबर हो जाएंगे क्षैतिज कंपोनेंट्स, ठीक है।
तो म्यू आर वन बराबर are to और are to बराबर म्यू डब्लू हम लिख लिख लेंगे, ठीक है, म्यू डब्लू, है ना, समीकरण वन और सिग्मा ए बराबर जीरो से हम क्या करेंगे, मूवमेंट निकालेंगे बिंदु ए के पर सभी बलों का। तो मूवमेंट आप लोगों को निकालना आता है, अब यहाँ पर हम इतना नहीं बताएंगे, ठीक है, कि मूवमेंट कैसे निकलेगा, क्या होगा। आप लोग मूवमेंट वाली वीडियो देखें और आप लोग मूवमेंट यहाँ पर निकालेंगे, ठीक है। मूवमेंट निकालने के बाद हम are to का मान आ जाएगा और are to का मान ये समीकरण नंबर दो और एक को कंबाइन करके सॉल्व करेंगे तो हमें म्यू का मान पता लग जाएगा, ठीक है भाई। म्यू का मान हमें पता लग जाएगा, म्यू का मान हमारे पास ये जो है वो ये आ जाएगा, ठीक है। और एक चीज़ और रेखा याद रखेंगे, जब भी म्यू का मान आप निकालेंगे तो वन से कम ही आएगा, तो आप समझ लेंगे कि हाँ हमारा आंसर लगभग ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझ में आया क्वेश्चन लैडर फ्रैक्शन से रिलेटेड है, तो यहाँ पर जो डी ऑप्शन है वो इसका डी यानी नन ऑफ दी, यानी यहाँ पर जो है इसका कोई भी आंसर नहीं दिया हुआ है, ठीक है। Zero point two zero eight, zero point two zero eight जो कि ऑप्शन इसमें मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। तो नन ऑफ these हमारे डी ऑप्शन ठीक है, है ना। तो क्वेश्चन नंबर 183 की अगर बात करें, ठीक है, 183, तो 183 में अगर हम बात करेंगे तो ये थोड़ा सा हटके क्वेश्चन है, ठीक है। 183 और 184 की अगर बात करें, ठीक है, 184 ये भी क्वेश्चन सिंपल है। तो 183 से हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। 183 से हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि यहाँ पर 182 तक ही रहने देते हैं, ठीक है। तो मिलेंगे हम अगले वीडियो में। Thank you.